Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। सो गाइज, अभी एग्जाम के लिए ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, नवंबर का आने वाला है। अभी देखिए अगस्त चल रहा है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, सिर्फ तीन महीने भी पूरे नहीं बचे हैं। और ये जो लास्ट के आपके पास में 80-85 डेज है, इन 80-85 डेज को आपको अच्छे से यूटिलाइज करना है, बहुत अच्छे से यूटिलाइज करना है। और मैं बताऊं ना, जो पहले कितना पढ़ा था उससे कोई मतलब नहीं है। अब आप आगे वाले ये जो आपके पास में 85 डेज है, ये 85 डेज में आप कितना पढ़ने वाले हैं वो सबसे ज्यादा जरूरी है। बिकॉज एक बात बताऊं ना, कभी भी बहुत बार मैं ऐसे बच्चों को देखता हूं जो लास्ट डे तक जो है, लास्ट डे पे उनको लगता है कि लास्ट के 15 दिन में सब चीजें हो जाएगी, नहीं होगी। अब आपको ये जो टाइम है ना, ये टाइम पे आपको एफर्ट मारने पड़ेंगे, ये टाइम पे आपको 100% देना पड़ेगा। आप हर दिन अपनी प्रोडक्टिविटी को चेक करिए कि आज आप कितने घंटे पढ़े और कितना अच्छा से प्रोडक्टिवली आप पढ़े हैं। और हर दिन ट्राई करिए अपने आप को थोड़ा पुश करने का, थोड़ा पुश करने का। अपने आप से हमेशा ये बोलिए कि ऑल इज वेल यार, अभी सिर्फ ओनली 85 डेज ही तो पढ़ना है, 85 डेज ही तो पढ़ना है। और जैसे ही आप 85 डेज कंप्लीट कर लोगे उसके बाद में आपका एग्जाम है और उस एग्जाम का रिजल्ट है वो आपको पॉजिटिव लाना है, यह आपका टारगेट होना चाहिए। तो आपका जो ये एग्जाम है नवंबर में, और जो लोग फाउंडेशन दे रहे हैं उनके लिए दिसंबर में एग्जाम है, और ये लास्ट एग्जाम है आपके कौन से सिलेबस का, ओल्ड सिलेबस में। ओल्ड सिलेबस में ये लास्ट एग्जाम है, तो आप अपने 100% एफर्ट लगा लीजिए और 100% पूरा मेहनत कर लीजिए। क्योंकि क्या होगा ना, मैं बताऊं, जो सेकंड ग्रुप दे रहे हैं CA FINAL में, उनके लिए तो ये एग्जाम में आपको निकालना ही निकालना है पेपर, क्योंकि अगर आप नहीं निकाल पाए तो मई में क्या होगा, न्यू सिलेबस आएगा और न्यू सिलेबस में एक पेपर नंबर 6 है वो मल्टी डिसिप्लिनरी है, और उसमें फिर आपको एसएफएम का भी नॉलेज चाहिए, उसमें फिर आपको एफआर का भी नॉलेज चाहिए, आपको ऑडिट का भी नॉलेज चाहिए, लॉ का भी नॉलेज चाहिए। और अगर आपका फर्स्ट ग्रुप हो चुका है और only second group is pending, then obviously guys आपको इसी अटेम्प्ट में इस पेपर को निकालना पड़ेगा जो इलेक्टिव वाला है, और इसी अटेम्प्ट में आपको सेकेंड ग्रुप कंप्लीट करना है। तो ये आपके लिए ये समझ लीजिए कि लाइक अपने लिए मतलब लास्ट है, और लास्ट में आपको जितने एफर्ट आप लगाना चाहते हो उतना लगा लो। क्योंकि क्या होता है ना, देखो हर चीज़ अपने को लगता है कि यार अपने को ये भी चाहिए, अपने को ये भी पाना है। आप जब Social Media पे लोगों को देखते होंगे कि यार वो कितना सक्सेसफुल है, वो तो मज़े कर रहा है, वो घूम रहा है, उनकी शादी हो रही है, वो कर रहा है। लेकिन मैं बताऊँ ना, वो सब चीज़ें होने के लिए आपको अभी प्रोसेस पे ध्यान देना चाहिए। बिकॉज क्या होता है, अपने को रिजल्ट तो चाहिए, everyone want the good result, हर किसी को रिजल्ट चाहिए, बट अपन प्रोसेस में कहीं ना कहीं पे सेक्रीफाइस कर लेते हैं। और प्रोसेस में आपको सेक्रीफाइस नहीं करना है, यहीं पे अभी जो आप एफर्ट लगाओगे ना वो बड़ा जरूरी है आपके लिए। मैं आपको बताऊं, मैं बहुत बार जब रैंकर लोगों से इंटरव्यू लेता हूं या रैंकर लोगों से मिलता हूं या जो फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर हुआ उनसे मिलता हूं और मैं बाकी लोगों से मैं मिलता हूं, तो मुझे है ना एक चीज़ का फ़र्क लगता है, और आप भी शायद इसको कनेक्ट कर पाओगे। बहुत सारे लोग जो है ना, जो थोड़े आगे चले गए या मान लो जिनकी रैंक आई, उनमें और अपने में, मेरे में भी ये कमी हो सकती है, एक ही फर्क है। फर्क क्या है, वो लोग अपनी लाइफ को अपने हिसाब से चलाते हैं, वो लाइफ को अपने हिसाब से चलाते हैं। उनके पास हर चीज़ का एक टाइम टेबल है कि उनकी लाइफ में क्या होना चाहिए। अगर दिन में मोबाइल 5 मिनट यूज़ करना है तो वो 5 मिनट ही यूज़ करते हैं, अगर 10 मिनट यूज़ करना है तो वो 10 मिनट ही यूज़ करते हैं। आज किसी सोशल फंक्शन में नहीं जाना है तो नहीं जाना है, किसी पे फ़ोन पे बात नहीं करनी है तो नहीं करनी है।
उनकी लाइफ पूरी डिसिप्लिन रहती है, वो लाइफ को अपने हिसाब से चलाते हैं। लेकिन बहुत बार अपन लोग क्या करते हैं पता है कि लाइफ अपने को चला रही होती है, जिंदगी चल रही है, कोई बोलता है कैसा चल रहा है, बोला कट रही है, तो वैसा वाला चल रहा है, तो इसमें फर्क है, इसको आपको चेंज करना पड़ेगा। Just you have to change this and आप कल से या आज से आप अपनी प्लानिंग खुद करेंगे और अपनी लाइफ को अपने हिसाब से चलाने की कोशिश करेंगे, सब चीजें आपके अकॉर्डिंग होगी। जो आप चाहते हैं ना कि अपने को क्लियर करना, अपने को कुछ अच्छा करना, वो उसके अकॉर्डिंगली होगी जब आप उसको अपने हिसाब से ढालने की कोशिश करेंगे। तो आज से आप प्लान करिए पूरा हंड्रेड परसेंट कि आज आपको दस घंटे प्रोडक्टिवली पढ़ाई करनी है, मीन्स करनी है। आपको मोबाइल नहीं देखना है मतलब नहीं देखना है। आपका जो टारगेट है वो फुलफिल करना है, मीन्स करना है। और उसके बाद आप अपने आप को छोटी छोटी ट्रीट दिया करिए, छोटे छोटे है वो ट्रीट दिया करिए कि भाई चलो मैं आज अगर ये दस घंटे पढ़ाई हो गई तो मैं चॉकलेट खाने चलूंगा, अगर मैंने ये कर लिया तो मैं किसी से पांच मिनट फोन पे बात कर लूंगा, या मैंने अगर ये टारगेट अचीव कर लिया तो चलो मैं एक घंटे कहीं वॉक करने चला जाऊंगा, या मैं कोई टीवी का कोई कॉमेडी वाला एक वीडियो देख लूंगा, समथिंग लाइक दैट। आपको ये करना पड़ेगा। और ये जब करोगे ना, because this is the process, और ये डिफिकल्ट है, डिसिप्लिन रहना is very difficult in the life, और ये डिफिकल्ट है। और बाद में क्या होता है ना, जब अपन एग्जाम में क्लियर नहीं कर पाते या वैसा होता है तो अपन दुनिया को ब्लेम करते हैं, लोगों को ब्लेम करते हैं, इसकी वजह से ऐसा हुआ, इसकी वजह से ऐसा हुआ, इसकी किसी की वजह से नहीं है, जो है ना वो आपकी वजह से है। और मैं हंड्रेड एंड वन परसेंट बोलता हूं बेटा, अगर देखो जिंदगी में कुछ करना है ना तो अपने को ही करना है। You are only maker and breaker of your life. आपकी लाइफ के मेकर भी आप हो, आपकी लाइफ के ब्रेकर भी आप ही हो करके, ठीक है, आपके ऊपर है कि आपको क्या करना है। और किसी ने बोला है ना कि अगर स्वर्ग देखना है तो अपने को मरना तो पड़ेगा, बिना मरे स्वर्ग दिख नहीं सकता, तो उसके लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी, एफर्ट्स तो लगाने पड़ेंगे, उस कंफर्ट जोन से बाहर तो निकलना पड़ेगा। क्योंकि जिस कंफर्ट जोन, बिकॉज क्या होता है ना, कंफर्ट जोन में आपको अपने आप को अच्छे, मतलब अच्छे हार्मोन्स रिलीज होते हैं, अच्छा लगता है, किसको अच्छा नहीं लगता। अगर मान लो बैठ के मूवी देखने का बात करें, रील देखने की बात करें, वीडियोस देखने की बात करें, टाइम पास करने की बात करें, किसको अच्छा नहीं लगता। अपना दिमाग उसको बहुत अच्छे से मतलब एब्जॉर्ब करता है, मजा आ रहा होता है, अच्छा लग रहा होता है। लेकिन अगर उसके विरुद्ध जाके, उसके अगेंस्ट जाके, जो अपनी इच्छाएं हो रही है उसको मार के और पढ़ना इज डिफिकल्ट. क्या आपकी इच्छा हो रही है कि यार चलो आज तो घूमने चले जाते हैं, पार्टी कर लेते हैं, कोई मेहमान आया है उसके साथ टाइम पास कर लेते हैं, फ्रेंड आया है उसके साथ में चले जाते हैं, बट वो इच्छाएं है जो अच्छा फील कराती है, बट उसको अगर एक बार दबा के, उसको मार के, और जो पढ़ाई जो है वो ऑब्वियसली डिफिकल्ट लगती है, वो करना वो बहुत बड़ी बात होती है। और मैं बताऊं, जिस दिन आप ये करना सीख गए, आप ये करना सीख गए ना, सच में आप कुछ अच्छा कर पाओगे लाइफ में। जो अच्छी चीजें लग रही होती है ना, उन चीजों को छोड़ो और जो आपके लिए ज्यादा जरूरी है, जो ये प्रोसेस है, इस प्रोसेस पे आप ध्यान दो, आपको जो डिजायर्ड रिजल्ट है ना वो मिलेगा अगर आप इस पे काम करना चालू करोगे।
इसके साथ साथ में बहुत सारे बच्चों के डाउट आ रहे हैं कि सर नवंबर के लिए क्या कोई अमेंडमेंट्स है, वो अलग से आएंगे amendment lecture. Answer is for your examination finance act 2022 is applicable. तो जो मई 2023 के लिए अमेंडमेंट थे वही आपके लिए है, कोई भी अभी तक एक्स्ट्रा अमेंडमेंट नहीं है। जब इंस्टीट्यूट अपना आरटीपी रिलीज करेगी रिवीजन टेस्ट पेपर, उसमें अगर कुछ भी ऐसा नया आया तो मैं अपलोड कर दूंगा यूट्यूब पे, इसी चैनल पे, so don't worry about that. दूसरी चीज सर, रिवीजन लेक्चर हमारे लिए नए आएंगे क्या? Answer is no. Revision lecture वही वाले हैं जो मई 2023 के लिए थे, वही नवंबर 2023 के लिए है। देखो रिवीजन लेक्चर देखने हैं ना तो अभी देख लेना, एग्जाम के एक दिन पहले देखने की जरूरत नहीं है। जो रिवीजन लेक्चर्स वगैरह आपको देखना है वो अभी देख लेना, उसके बाद एग्जाम से वन डे पहले है वो आपको बुक से पढ़ना है करके, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक दिन में सुन के जाके हो जाएगा एग्जाम में, ऐसा नहीं होता, उसके लिए कंटिन्यू एफर्ट मारने पड़ते हैं, ठीक है। तो रिवीजन लेक्चर अब आप देख लेना। अब आपका प्रोसेस कैसे होना चाहिए, जो इंटरमीडिएट के बच्चे हैं वो इंटरमीडिएट के बच्चों को अभी आपको कैसे पढ़ना चाहिए, तो सबसे पहले आप एक काम करिए, कोई भी टॉपिक उठा रहे हैं, क्योंकि आपकी क्लासेस सब कंप्लीट हो गई है, अब आप कोई भी टॉपिक उठा रहे हैं, रिवाइज कर रहे हैं, तो पहले आप एक बार रिवीजन लेक्चर सुन लीजिए। जैसे आप हाउस प्रॉपर्टी कर रहे हैं, हाउस प्रॉपर्टी का रिवीजन लेक्चर है ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स का, वो सुन लिया, उसके बाद आप अपनी बुक पे चले जाइए। मैंने थियरी में क्या लिखवाया, मैंने क्वेश्चंस क्या कराया, वो क्वेश्चंस करिए, और जैसे ही वो हो जाता है उस पर्टिकुलर टॉपिक का टेस्ट पेपर है तो वो दे दीजिए करके, ठीक है। अब आप एक काम करिए, ऐसे ऐसे आप एक बार सिलेबस कंप्लीट कर लीजिए, और जैसे ही कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आपको एटलीस्ट दो तीन टेस्ट पेपर खुद लिखने हैं पूरे सिलेबस के। कहां से टेस्ट पेपर लेने हैं, आपको कुछ नहीं करना, मॉक टेस्ट पेपर ले लीजिए मई 2023 के, बिकॉज मई 2023 नवंबर 2023 आपका अमेंडमेंट तो कुछ है नहीं, सेम ही है। तो आप एक काम करिए, मई 2023 के जो आईसीएआई के मॉक टेस्ट पेपर है, दो मॉक टेस्ट पेपर है, वो बैठ के और सॉल्व करिए, और वो सॉल्व करके देखिए कि अपन कहां पे स्टैंड कर रहे हैं। हो सकता है पहले पेपर में अपने को कम मार्क्स मिले, दूसरे पेपर में थोड़े मार्क्स बढ़ जाएंगे, फिर उसके बाद दो पेपर अगर वो सॉल्व हो जाते हैं तो फिर नवंबर के लिए मॉक टेस्ट पेपर आएंगे, दो पेपर वो भी आपको लिखने हैं। तो जैसे ही आपका किसी भी सब्जेक्ट का सिलेबस कंप्लीट हो जाता है ना, just try to attempt the mock test paper, और आपको थ्री आवर्स डेडिकेटली उसके लिए देना है। आपको एग्जाम का माहौल बनाना है अपने घर पे, ये समझना है कि ये तीन घंटे जो है नहा के बैठना है आराम से, और तीन घंटे तक आपको लिखना है, और उसके बाद आप सजेस्टेड आंसर से सेल्फ इवेल्युएट भी कर सकते हो। इंसान सेल्फ इवेल्युएट कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं, आप कर सकते हैं सेल्फ इवेल्युएट। आप सेल्फ इवेल्युएट कर लीजिए, नहीं तो आप अपने किसी फ्रेंड्स को दे दीजिए, अपने किसी सीनियर को दे दीजिए, प्रोफेसर को दे दीजिए, और उसके बाद में इवेल्युएट करने के बाद अपने आप को देखिए कि अपन कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। ये तो करना पड़ेगा, बिकॉज बिना किए ये नहीं हो सकता। एग्जाम में क्लियर होना एटलीस्ट दो तीन पेपर है वो आपको लिखने पड़ेंगे, तो ट्राई करिए ये पेपर लिखने का। उसके साथ साथ में बहुत सारे बच्चे हैं वो एमसीक्यू अटेंड करने चाहिए। देखो एमसीक्यू में क्या होता है ना, जैसे आपका सिलेबस हो जाता है तो एक दिन आप पूरा केस सिनेरियो एमसीक्यूज को दे दो, क्योंकि उससे है ना आपकी एनालिटिकल स्किल बढ़ती है। जब आप एमसीक्यू, लोगों को लगता है एमसीक्यू तो बहुत ईजी है, तिगड़ा मारना है, नहीं, एमसीक्यू मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट होता है CA FINAL में और इंटरमीडिएट में, बिकॉज एमसीक्यू में आपकी एनालिटिकल स्किल लगानी है और उसमें प्रोसेस के मार्क्स नहीं होते। अगर आपका फाइनल आंसर गलत है तो उसके पर्टिकुलर केस में दो मार्क का एमसीक्यूज है, उसका आंसर गलत हो जाएगा। तो सर जो कॉम्पैक्ट के साथ में हमारा एमसीक्यू का बुकलेट है for the intermediate and final, sir उसके सजेस्टेड आंसर कहां दे रखे हैं? तो सजेस्टेड आंसर के लिए आपको क्या करना है, सीधा बीबी वर्चुअल्स पे जाना है, बीबी वर्चुअल्स डॉट कॉम करके वेबसाइट है, उस वर्चुअल डॉट कॉम पे आप फ्री रिसोर्सेज में जाएंगे और फ्री रिसोर्सेज में देखिए यहाँ पे मैंने दे रखा है फाइनल का कॉम्पैक्ट का एमसीक्यू एक्सप्लेनेशन। तो ये फाइनल की जो कॉम्पैक्ट है उसके एमसीक्यू एक्सप्लेनेशन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। इंटर का एमसीक्यू एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा करके, ठीक है। तो ये आपके जो नवंबर 2023 के लिए जो आपके बुक में एमसीक्यूज दे रखे हैं उसका एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे पूरा मिल जाएगा। तो यहाँ से आप एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। उसके साथ साथ में बहुत सारे बच्चे हैं, अगर आपका एक बार सिलेबस कंप्लीट हो जाता है तो आप सुपर 30 क्वेश्चन ट्राई कर सकते हैं। सुपर 30 क्वेश्चन क्या मई वाले थे वही नवंबर वाले हैं? As it is answer is yes, वही वाले हैं, कोई भी चेंज नहीं है। जैसा मैं बोल रहा हूँ सिलेबस में कोई चेंज नहीं है, कुछ भी अमेंडमेंट नहीं है। तो मई 2023 के लिए जो सुपर 30 क्वेश्चन थे वो के वो नवंबर 2023 के लिए है। तो आप सीए इंटर के सुपर 30 क्वेश्चन की लिस्ट यहाँ पे दे रखी है। ये 30 क्वेश्चन जो बेस्ट मैंने निकाल रखे हैं ये आपको ट्राई करना चाहिए सॉल्व करने का। एज वेल एज द ये जो CA FINAL के सुपर 30 क्वेश्चन है जिसमें पीजीबीपी का बड़ा क्वेश्चन है, टोटल मैंने 45 के करीब इसमें एडजस्टमेंट ले रखे हैं। ये जब आप क्वेश्चन करोगे तो आपका पीजीबीपी का मोस्ट ऑफ क्वेश्चन है उसका रिविजन हो जाएगा। तो आप ये ट्राई करने चाहिए। उसके बाद में जो भी आरटीपी एमटीपी आएगा, मे, आ, मेक वाला ऑलरेडी आप कर चुके होंगे या करेंगे। नवंबर 2023 की आरटीपी एमटीपी में जो भी आएगा उसके लिए अगर मुझे लगा कि वीडियो बनाना चाहिए, कुछ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आया है, तो मैं उसके लिए पक्का वीडियो बना के आपके लिए डाल दूंगा। लेकिन गाइस जैसा कि मैंने आपको बोला कि आप बिल्कुल भी इसमें अभी हल्के नहीं पड़ना है। ये जो लास्ट के 3 महीने हैं ना, इसमें आपको अपनी हेल्थ का पूरा ध्यान रखना है और आपको अपनी लाइफ को कंट्रोल करना है। ऐसा नहीं कि दुनिया आपकी लाइफ को कंट्रोल कर रही है, आपको अपनी लाइफ को कंट्रोल करना है। आप आज से हर चीज़ है वो सिस्टमेटिक वे से चीज़ें करेंगे और आप अपनी लाइफ को कंट्रोल करेंगे, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं करके, ठीक है। So thanks a lot people, that's enough for today from my side. See you after becoming a chartered accountant. जब आप सीए बन जाओगे तब आपको मैं मिलने वाला हूं, और जो इंटरमीडिएट का एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए हम CA FINAL में मिलने वाले हैं। तो आप मेरे से ये प्रॉमिस करिए कि अब आप मेरे से तभी मिलेंगे जब आप सीए बन जाएंगे। CA FINAL वाले, इंटरमीडिएट वाले हैं वो सीए इंटरमीडिएट का एग्जाम क्लियर करने के बाद ही मेरे से मिलेंगे। और मैं बताऊं ना, जब अपन क्लियर कर जाते हैं तो सच में बहुत अच्छी चीज़ होती है, बहुत मज़ा आता है लाइफ में, बहुत कुछ चीज़ें हैं जो आपकी डिज़ायर है, जो आपकी विश है, वो सब पूरी होती है। चलो thanks a lot people, that's enough for today from my side.